नमस्कार और आप देखे हैं पलपल दो साल की मासुम से दुराचार मामला धर्जकर जाच में जुटी है पुलिस आरोपी जल्द ही होगा गिरपता रेवाडी पलपल से महंदर भारती की विशिस रिपोर्ट 43 वर्षियत दरिंदे मोकेश ने अपनी पौती जैसीव दो वर्षिया मासुम को घर में बाहर खेलते हुए देखा तो उसी वक्त लालच देकर अपने घर ले आया और बच्ची से दरिंदगी का प्रयास किया गनीमत रही कि उसे बच्ची को ले जाते हुए परिवार के लोग साथ घर के बाहर खेल रही थी तब ही आरोपी मुकेश उसे लालच देकर अपने घर उठा ले गया आपको बता दे कि आरोपी की पत्नी उसकी गन्दी हरकतों के चलते करीब दस साल पहले अपने बच्चों के साथ माईके चली गए माबाप उसके गम में ही सर्ग से धार चुके अब आरोपी घर पर अकेला रहता है और नर्से में धुत रहता है कुछ दिन पहले ही दरिंदा एक और गन्दी हरकत कर चुका था अब पुलिस ने परिजनों की सिकायत पर पॉस को सहीत अन्यधाराओं में मामला दर्जगर बच्ची का मेडिकल चेक अप करवाया जा रहा है और आरोपी को जल्द ही किरवतार करने की बात कह रही है अब देखना ये होगा कि आखिर परदेश में कब तक सुरक्षिक रहें और होना भी चाहिए हारोपी के खिलाब सक्त से सक्त कारवाई होनी चाहिए आप देखे हैं पलपल की ये विशेश रिपॉर्ट कराईय के साथ तो क्या कुस मामला दर्ज किया हुई कि समझ में फैयार दर्ज कर लेए और सेगरी आरोपी को ब्रप्तार करें पथ्ची का मेडिकल कराए जारामीला कि महुला कि अप इंसे क्लिवा ठरा बैसे सो थाइसाद और पोक्सकेट के अंजर कि अरोपी की उमर जो बताई है चालीस के सम्तिंग चालीस बेरी साल का है जो गर पर ही जहता है और पर पोई काम दंदा नहीं करता है नहीं करता है उसकी जैसे बीवी पता रहे आप छोड़ के चलिए रहे हैं इसके सुनने माया है जैसे बताया है कि यह अपने बच्चों के स लड़ाई जगड़ा करता था जो इसके बच्चे भी दस-पंदरे साल से अपने माई के मेरे घर पर अकेला रहता है कि बच्चे अकिली थी जब अन्जाम दिया इसके माबाप खितन गई हुए थे बच्चे घर के बार खेल रहे थे तो लालस दे के अपने पास लेगा घर लेगा बच्चे को बैका के लेगा मासुम बच्चा है दो साल की गुडिया है उसको बच्चा को